नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि हमें पता है कि Russia और यूक्रेन वॉर में है और इस वॉर में लगभग Ukraine अपना 20 से लेकर 25% एरिया गवा चुका है और साथ में कहीं भी ऐसा चांसेस बनता हुआ नहीं दिख रहा जहां पे Ukraine किसी भी तरीके से Russia को रोक सके। तो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि अगर इस वॉर को नहीं रोका गया तो चांसेस काफी हाई है कि Russia Ukraine का और भी जमीन को ले लेगा। साथ में russia ukraine war एक बहुत ही क्लासिकल एग्जाम्पल है जिसको देख के हम समझ सकते हैं कि अगर आपके देश का फॉरेन पॉलिसी आप कंट्रोल नहीं करते हैं, अगर कोई और कंट्रोल करता है तो इसी तरीके से आप अननेसेसरी वॉर में जाते हैं और अपने देश का जमीन को गंवाते हैं। 2019 के मई के महीने में Zelensky प्रेसिडेंट बनते हैं और उनको प्रेसिडेंट बनाया गया था यूएस और अलाइज कंट्रीज के द्वारा। इसके पहले Zelensky एक कॉमेडियन हुआ करते थे। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आनी चाहिए कि Zelensky जब प्रेसिडेंट बनते हैं तो इनको इसके पहले किसी भी तरीके से देश तो बहुत दूर की बात है, एक छोटा सा प्रोविंस भी चलाने का इनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था। तो ऑल ऑफ सडन क्या होता है कि इनको एक कॉमेडियन से एक प्रेसिडेंट बना दिया जाता है। तो यहाँ पे आप डिफरेंस समझ सकते हैं कि एक स्टेज पे चढ़ के कॉमेडी करना और वहीं दूसरी जगह किसी भी देश का प्रेसिडेंट बनना। और साथ में यहाँ पे हमारे लिए समझने वाली बात यह भी है कि अगर कोई देश चाहता है कि आप प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट बन जाएं तो उस देश का भी अपना कोई इंटरेस्ट होता है। तो इन सभी कॉमन सेंस वाली बातों को भूलते हुए Zelensky प्रेसिडेंट बन जाते हैं और जैसे ही ये प्रेसिडेंट बनते हैं वैसे ही इनका जो एग्रेशन होता है या इनका जो शब्दों के चुनाव होते हैं वो कंप्लीट तरीके से Russia को चैलेंज करने वाले होते हैं। एज ए रिजल्ट ये होता है कि फरवरी 2022 से Russia और Ukraine वॉर में चले जाते हैं। लगभग ढाई साल हो गया है और एक्सपर्ट्स जो कहते हैं उनके हिसाब से कम से कम Ukraine 50 साल पीछे चला जा चुका है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से यूएसए और उसके अलाइज Ukraine को एज एन प्रॉक्सी इस्तेमाल किए अपने मतलब को साधने के लिए। तो यहाँ पे गलती यूएस या उसके अलाइज का नहीं है, बल्कि यहाँ पे जो गलती है वो सिर्फ और सिर्फ Zelensky का है। जितने भी लोग इस वॉर में मारे गए या जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर या किसी भी और तरीके का डैमेज हुआ है Ukraine को, इन सब के पीछे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो सिर्फ और सिर्फ Zelensky की बनती है। जब भी कहीं पे वॉर होता है तो उस डैमेज से रिकवर करने में काफी वक्त लग जाता है, क्योंकि उस देश के पास कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बचता है, ना ही उनके पास हॉस्पिटल्स रहते हैं, ना ही कॉलेजेस रहते हैं, ना ही उनके पास कोई ऐसा चीज होता है जिसका इस्तेमाल करके वो अपने देश को दोबारा से बैक टू नॉर्मल में ला सकें। तो यहाँ से भी हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से आने वाला कम से कम 50 साल Ukraine एक कंप्लीट तरीके से डार्क फेज में जाने वाला है या इनफैक्ट जा चुका है। बहुत सारे एक्सपर्ट जो पहले भी मानते थे और जो आज भी मानते हैं कि अगर Zelensky डायरेक्टली बात करते vladimirputin के साथ किसी भी चीज को लेकर जो डिस्प्यूट था तो चांसेस काफी हाई था कि vladimirputin भी इस वॉर में नहीं जाते। लेकिन क्योंकि Zelensky को प्रेसिडेंट बनाया गया था यूएस और उसके अलायंस के द्वारा, तो कहीं ना कहीं जो Zelensky थे ये सच में प्रेसिडेंट कम और कॉमेडियन ज्यादा थे, जो वही कर रहे थे, वही सोच रहे थे जो इनको सोचने के लिए मजबूर किया जा रहा था। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो अभी भी जिस तरीके से President Zelensky इनके स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, इसको पढ़ के अपने आप में हंसी आता है। ये अपने ही मन से एक Peace Formula को बनाते हैं जहां पे ये अपने हिसाब से कुछ पॉइंट्स को रखते हैं, जिसके तहत ये vladimirputin से एक्सपेक्ट करते हैं कि Russia उन सारे एरियाज को छोड़ दे जिस एरिया को वो कैप्चर कर रखा है, और इस वॉर में जितना भी जो डैमेज हुआ है ये डैमेज Russia पे करेगा। तो यहां से भी जिसके पास एक बहुत ही बेयर मिनिमम कॉमन सेंस है उसको ये समझ में आ जाता है कि अगर आपका पोजीशन स्ट्रांग नहीं होता है तो आप किसी भी तरीके से नेगोशिएशन नहीं करते हैं, आप कंप्लीट तरीके से जो स्ट्रॉन्गर देश होता है उसके आप मर्सी पे होते हैं। जो सबसे बड़ा विवाद Russia और Ukraine को वॉर में लेके आता है वो ये है कि Ukraine नेटो को ज्वाइन करना चाहता था और इस चीज से सख्त आपत्ति थी vladimirputin को। एक बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है वो ये है कि अगर एक ग्रुप वॉर में जाता है तो जो डैमेज होता है वो उस ग्रुप को होता है, भले उसको पीछे से कोई और बैकअप करे। तो एग्जैक्टली कुछ यही सिचुएशन हो रखा है Ukraine का, जहां पे Ukraine को यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज उनको सपोर्ट कर रहे हैं। कहने का मतलब है कि ये लोग कभी भी आगे नहीं आ रहे हैं और हर वक्त Ukraine को ही आगे रख रहे हैं, और जो Russia अटैक कर रहा वो Ukraine के ऊपर अटैक कर रहा। तो आप समझिए कि आप बीच में एक कंप्लीट तरीके से प्रॉक्सी बन चुके हैं और इस वॉर में जो डैमेज है वो Ukraine एज एन कंट्री को हो रहा, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को हो रहा, वहां के जो लोग हैं उनको हो रहा। और उसके बाद अगर बात किया जाए रशियन आर्मी और Ukraine के आर्मी के बारे में, तो रशियन आर्मी मच स्ट्रॉन्गर है। इनके पास दुनिया का one of the most advanced weapon है। इनका जो ट्रेनिंग सेशन होता है वो लॉन्गर पीरियड तक चलता है। ये अलग-अलग देशों के साथ जाके ज्वाइंट ऑपरेशन करते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए Ukraine का, तो इनके पास इतने रिसोर्स नहीं है कि ये रशियन आर्मी के इतना ट्रेनिंग कर सके। तो किसी भी तरीके से ऑन पेपर या ऑफ पेपर रशियन आर्मी का कोई मुकाबला है ही नहीं। एक चीज जो समझ में आनी चाहिए वो ये है कि भले आपके पास बहुत एडवांस्ड वेपन रहे, लेकिन उस एडवांस वेपन का इस्तेमाल करने के लिए आपके पास प्रॉपर ट्रेनिंग होना बेहद जरूरी है। अगर आप sufficient number of hours training में इन्वेस्ट नहीं करते हैं तो रियल वॉर में चांसेस है कि अगर आपके पास सामान काफी अच्छा है उसके बावजूद आप उसको इफेक्टिव तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इसी बीच अगर कोई ये कहता है कि President Zelensky Ukraine का सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो गलत भी नहीं रहेगा, क्योंकि इनका जो पॉलिसी था वो कंप्लीट तरीके से Ukraine को ले भी था। वहीं पे अगर बात किया जाए तो वॉर या वॉर लाइक सिचुएशन ये एक सुनहरा मौका होता है उन सभी देशों के लिए जो देश बढ़ चढ़कर वेपन्स एक्सपोर्ट करते हैं। जैसा कि दुनिया के हर चीज में रिसर्च एंड डेवलपमेंट होता रहता है, तो वैसे कंपनीज जो वेपन्स बनाते हैं वो भी अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब सारे पैसे इन्वेस्ट करते हैं। तो उनके पास भी जो लेटेस्ट वेपन्स होता है वो भी कोशिश करते हैं कि उस वेपन का जो इफेक्टिवनेस है उसको वो रियल वॉर में जाके टेस्ट करें और उसके बाद वो उसको एनालाइज करते हैं। तो भले यूएसए या यूरोपियन कंट्रीज बढ़ चढ़कर Ukraine को वेपन भेज रहे हैं, लेकिन उसके पीछे का जो इंटेंशन है वो ये भी है कि उन सारे वेपन्स को एक रियल वॉर में टेस्ट किया जाए और एनालाइज किया जाए कि उसमें क्या कमियां हैं। और जहां तक बात किया जाए Russia के बारे में, तो Russia पहले से मच स्ट्रॉन्गर तरीके से बाहर निकल के आया है, जहां पे बीते रोज यानी कि 1 जुलाई को वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट पब्लिश होता है जहां पे ये बताया जाता है कि रशियन इकोनॉमी जो है वो अपर मिडिल से लेके हायर कैटेगरी में पहुंच गया है। या इसको आप बहुत ही अगर आसान शब्दों में अगर आप समझना चाहें तो कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि जर्मनी हो गया, इटली हो गया, फ्रांस हो गया, यूके हो गया, इन सभी देशों का जो इकोनॉमी है वो रशियन इकोनॉमी के सामने कम है या कमजोर है, या इनका जो प्रोग्रेस है वो Russia के सामने कम है। ये वही सारे देश है जो बढ़ चढ़कर Russia के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं। जिनको नहीं मालूम है उनको मैं बता दूं कि Russia के ऊपर आज के डेट में साढ़े सोलह हजार से भी अधिक सैंक्शंस हैं। तो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि अगर आप किसी भी तरीके से पावर का ओवर यूज करते हैं तो उस पावर में कमियां क्या होती है, उस कमी को सामने वाला देश समझ लेता है और अपने जो प्लान है वो उसी हिसाब से डिजाइन और डेवलप करता है। और साथ में Russia के पास हेवी इंडस्ट्रीज इतने सारे हैं और बहुत सारे चीजों का जो मैन्युफैक्चरिंग या प्रोसेसिंग है वो Russia एक्सक्लूसिवली करता है, या उसके पास वो सारे जो मैन्युफैक्चर करता है या प्रोसेस करता है तो उसका स्टैंडर्ड इतना हाई होता है कि कोई और देश उस हाई स्टैंडर्ड का सामान मैन्युफैक्चर ही नहीं कर पाता है। तो इन शॉर्ट वो सारे देश आज भी Russia के साथ बिजनेस कर रहे हैं जो बढ़ चढ़कर इनके ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं। इन सभी चीजों के बीच में जो देश सबसे बड़ा बेवकूफ निकल के आया है वो सिर्फ और सिर्फ Ukraine है, और President Zelensky एग्जैक्टली वही काम कर रहे हैं जो एक दुश्मन देश Ukraine के साथ करता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.